हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Vishal sir पर। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे ICC T20 world cup 2024 से संबंधित बनने वाले सभी मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्नों के बारे में। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। तो सबसे पहले कुछ डिटेल्स में जानते हैं। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के फाइनल में भारत ने साउथ अफ्रीका को सात रन से हराया और खिताब अपने नाम किया। वहीं भारत ने सत्रह साल बाद टी ट्वेंटी विश्व कप जीता है। भारत ने आखिरी बार आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2007 में जीता था। t20 world cup 2024 के फाइनल में भारत ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ टॉस जीतकर बल्लेबाजी का फैसला किया। भारत ने 20 ओवर में सात विकेट पर एक सौ छिहत्तर रन बनाए और लक्ष्य का पीछा करने उतरी साउथ अफ्रीका 20 ओवर में 8 विकेट पर एक सौ उनहत्तर रन ही बना पाई। इस जीत के साथ भारत ने 17 साल बाद टी ट्वेंटी विश्व कप जीता है और 11 साल के बाद कोई आईसीसी ट्रॉफी जीता है। भारत ने इससे पहले 2013 में चैंपियन ट्रॉफी जीती थी। तेरह साल बाद कोई विश्व कप जीता है। 2011 में भारत ने वनडे विश्व कप जीता था। अब बात करें इसमें विजेता की तो विजेता इसमें रहा अपना देश भारत और कप्तान कौन रहे? रोहित शर्मा। और उपविजेता जो रहे वो रहे दक्षिण अफ्रीका और इसके कप्तान कौन रहे? Aiden Markram. Man of the series यानी प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट भारतीय तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह रहे और मैन ऑफ द मैच भारतीय बल्लेबाज बल्लेबाज विराट कोहली। अब सर्वाधिक जो रन बनाए इसमें वो बनाए दो सौ इक्यासी रन अफगानिस्तान के प्लेयर रहमानुल्लाह गुरबाज ने। और सर्वाधिक जो विकेट ली वो ली अर्शदीप सिंह ने और फजल हक फारूकी ने। इन दोनों प्लेयरों ने सत्रह सत्रह विकेट लिए हैं। अर्शदीप सिंह जो है वो भारत के खिलाड़ी हैं और फज फजल हक फारूकी जो खिलाड़ी हैं वो अफगानिस्तान के खिलाड़ी हैं। अब इसका आयोजन जो हुआ वो हुआ एक जून से लेकर उनतीस जून तक। आयोजन स्थल जो है वो है वेस्ट इंडीज और अमेरिका। संस्करण इसका कौन सा था? नौवां। और प्रशासक कौन है? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद। क्रिकेट फॉर्मेट टी ट्वेंटी, शामिल टीमें हैं इसमें बीस और कुल मैच खेले पचपन। आधिकारिक गाना है आउट ऑफ दिस वर्ल्ड और पहली बार शामिल टीम हुई इसमें यूएसए, कनाडा और युगांडा।
विजेता, अब बात करें आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की विजेता राशि की, तो इसमें विजेता जो राशि मिली विजेता को वो मिली बीस दशमलव चार करोड़ रुपए यानी दो दशमलव चार पाँच मिलियन अमेरिकी डॉलर। और उपविजेता टीम को मिली राशि दस दशमलव छः सात करोड़ रुपए यानी एक दशमलव दो आठ मिलियन डॉलर। और सेमीफाइनल में हारने वाली टीम को मिली छः दशमलव चार आठ करोड़ रुपए यानी सात सौ सत्तासी पाँच डॉलर प्रत्येक टीम को। अब हम बात करें इसकी आयोजन तिथि की, तो इसका जो आयोजन हुआ वो हुआ एक जून से लेकर उनतीस जून तक और आयोजन स्थल जो है वो हुआ वेस्ट इंडीज और अमेरिका में। संस्करण इसका खेला गया नौवां और प्रशासक हैं अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद। क्रिकेट फॉर्मेट टी ट्वेंटी और शामिल टीमें हैं इसमें बीस और कुल मैच खेले गए पचपन। आधिकारिक गाना आउट ऑफ this world और पहली बार शामिल टीम हुई जो इसमें वो हुई यूएसए, कनाडा और युगांडा। अब बात करें आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की विजेता राशि की, तो विजेता जो राशि मिली यानी अपने देश को भारत को वो राशि मिली बीस दशमलव चार करोड़ रुपए यानी दो दशमलव चार पाँच मिलियन अमेरिकी डॉलर। और उपविजेता राशि, उपविजेता टीम को जो राशि मिली वो मिली दस दशमलव छः सात करोड़ रुपए यानी एक दशमलव दो आठ मिलियन डॉलर। और सेमीफाइनल में हारने वाली टीम को मिली छः दशमलव चार आठ करोड़ रुपए। अब बात करें आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में बने रिकॉर्ड्स की, तो आईसीसी ने पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए ग्यारह दशमलव दो पाँच मिलियन अमेरिकी डॉलर की रिकॉर्ड्स तोड़ पुरस्कार राशि की घोषणा की। एस्टोनिया के खिलाड़ी साहिल चौहान ने सबसे तेज 27 गेंदों में शतक बनाकर रिकॉर्ड बनाया और इन्होंने क्रिस गेल का 30 गेंदों वाला रिकॉर्ड तोड़ा। ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज पैट कमिंस ने t20 world cup 2024 में इतिहास रच दिया है और पैट कमिंस ऐसे पहले गेंदबाज बने जिन्होंने world cup में लगातार दो हैट्रिक ली। न्यूजीलैंड के स्टार गेंदबाज लॉकी फर्ग्यूसन ने अपने स्पेल के दौरान चार में चार ओवर मेडक फेंक में फेंक कर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप ट्वेंटी क्रिकेट की अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप है। इसका आयोजन प्रत्येक दो वर्षों बाद होता है। क्रिकेट की शासी निकाय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा आयोजित किया जाता है और आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन पहली बार वर्ष 2007 में दक्षिण अफ्रीका में किया गया था। रोहित शर्मा सभी आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप खेलने वाले और इसके साथ दोनों विश्व कप 2007 और 24 में खेलने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बने हैं। युवराज सिंह ने t20 world cup 2007 में इंग्लैंड के खिलाफ मुकाबले के दौरान एक ओवर में छह छक्के जड़ दिए थे और युवराज ऐसे पहले बल्लेबाज बन गए थे।
अब हम बात करें आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप विजेताओं की सूची 2007 से लेकर 2024 तक। तो पहला जो संस्करण खेला गया वो 2007 में खेला गया और इसमें विजेता जो टीम रही वो रही भारत। दूसरा संस्करण खेला गया 2009 में और विजेता टीम रही पाकिस्तान। तीसरा संस्करण खेला गया 2010 में, विजेता टीम रही इंग्लैंड। चौथा संस्करण 2012 में खेला गया, विजेता टीम रही वेस्ट इंडीज। पांचवा संस्करण 2014 में खेला गया, विजेता टीम रही इसमें श्रीलंका। और छठा संस्करण खेला गया 2016 में और इसमें विजेता टीम रही वेस्ट इंडीज। सातवां संस्करण 2021 में, इसमें विजेता टीम रही ऑस्ट्रेलिया। आठवां संस्करण खेला गया 2022 में और इसमें विजेता टीम रही इंग्लैंड। और नवा जो संस्करण खेला गया 2024 में, इसमें विजेता टीम रही भारत। अब किस देश ने कितनी बार आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप जीता? तो दो बार विजेता रहा अपना देश भारत 2007 में और 2024 में जीता। और वेस्ट इंडीज ने दो बार जीता 2012 में और 2016 में, और इंग्लैंड ने जीता दो बार 2010 में और 2022 में। और एक बार जो विजेता टीम रही वो रही पाकिस्तान, जिसने 2009 में जीता था, और श्रीलंका ने 2014 में और ऑस्ट्रेलिया ने 2021 में। अब हम बात करें आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप आयोजन स्थल 2007 से 2030 तक। तो पहला जो संस्करण खेला गया वर्ष 2007 में, तो इसका स्थल है दक्षिण अफ्रीका और इंग्लैंड। दूसरा संस्करण 2009 में, स्थल है इंग्लैंड। तीसरा 2010 में वेस्ट इंडीज में। चौथा 2012 में खेला गया श्रीलंका में। पांचवा खेला गया 2014 में बांग्लादेश में। छठा खेला गया 2016 में भारत में। सातवां खेला गया 2021 में ओमान और यूएई में। आठवां जो खेला गया वो खेला गया 2022 में ऑस्ट्रेलिया में। नवां खेला गया 2024 में अमेरिका और वेस्ट इंडीज में। दसवां खेला गया दो हज़ार छब दो हज़ार छब्बीस में खेला जाएगा अपने देश भारत और श्रीलंका में। ग्यारहवां संस्करण जो होगा 2028 में वो खेला जाएगा ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका में। और बारहवां जो संस्करण खेला जाएगा 2030 में वो खेला जाएगा इंग्लैंड, आयरलैंड और श्रीलंका में। अब बात करें हम आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के सभी बीस टीम और कप्तानों की, तो पहले जो टीम है वो है भारत और इसके कप्तान रहे रोहित शर्मा। दक्षिण अफ्रीका टीम के कप्तान रहे एडेन मार्करम। अमेरिका टीम के कप्तान रहे Monank Patel. West Indies team के कप्तान रहे रोवमन पॉवेल। अफगानिस्तान के अफगानिस्तान टीम के कप्तान रहे राशिद खान। ऑस्ट्रेलिया के मिचेल मार्श। बांग्लादेश के नजमुल हुसैन शांतो। आयरलैंड के कप्तान रहे पॉल स्टर्लिंग। कनाडा के कप्तान रहे शायद जफर। और इंग्लैंड के जो कप्तान रहे वो रहे जोस बटलर। नामीबिया के कप्तान रहे गेरार्ड एरासमस। नेपाल के कप्तान रहे रोहित पौडेल। न्यूजीलैंड के केन विलियम्स। नीदरलैंड के स्कॉट एडवर्ड्स। ओमान के कप्तान रहे आकिब इलियास। पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम। पापुआ न्यू गिनी के कप्तान असदुल्ला वाला। स्कॉटलैंड के कप्तान रिची बेरिंगटन। श्रीलंका के कप्तान जो रहे वो रहे वानिंदु हरसंगा हसरंगा। और युगांडा के जो कप्तान रहे वो रहे ब्रायन मसाबा। तो अब हम आते हैं अपने प्रश्नों की ओर। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का खिताब किस टीम ने जीता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, अपने देश भारत ने। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के फाइनल मैच में मैन ऑफ the match का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है ऑप्शन ए, विराट कोहली ने। भारत और दक्षिण अफ्रीका के फाइनल मैच में भारत की ओर से सबसे ज़्यादा रन विराट कोहली ने बनाए और विराट कोहली ने उनसठ गेंदों पर छिहत्तर रन बनाए, इसलिए इनको मैन ऑफ the match का खिताब मिला। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में man of the series player of the tournament का खिताब किसने जीता? सही आंसर है ऑप्शन ए, जसप्रीत बुमराह ने। जसप्रीत बुमराह ने आठ मैचों में उनतीस दशमलव चार ओवर की गेंदबाजी की और इस दौरान पंद्रह विकेट लिए, इसलिए इनको man of the series player of the tournament का खिताब मिला। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का आयोजन कहाँ हुआ? तो इसका आयोजन जो हुआ वो हुआ यूएसए और वेस्ट इंडीज में। 2024 में आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ? सही आंसर है ऑप्शन बी, नौवां संस्करण। आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का पहला मैच किन टीमों के बीच खेला गया? सही आंसर है ऑप्शन ए, अमेरिका और कनाडा के बीच। आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का फाइनल मैच किन टीमों के बीच खेला गया? सही आंसर है ऑप्शन ए, भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच। आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का फाइनल मैच यानी पचपनवा मैच भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच खेला गया और विजेता टीम जो रही भारत सात रन से जीता। किस स्टेडियम में खेला गया? केंसिंगटन ओवल स्टेडियम में।
आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बने हैं Yuvraj Singh, Usain Bolt, Chris Gayle और शाहिद अफरीदी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उपयुक्त सभी। टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में सर्वाधिक रन किस खिलाड़ी ने बनाए? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, रहमानुल्लाह गुरबाज। और ये कहाँ के प्लेयर हैं? अफगानिस्तान के। टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में सर्वाधिक रन बनाने वाले तीन खिलाड़ी हैं। पहले स्थान पर हैं रहमानुल्लाह गुरबाज अफगानिस्तान के, इन्होंने दो सौ इक्यासी रन बनाए। दूसरे स्थान पर हैं रोहित शर्मा अपने देश भारत के और इन्होंने दो सौ सत्तावन रन बनाए। और तीसरे स्थान पर हैं ट्रेविस हेड ऑस्ट्रेलिया के, इन्होंने 255 रन बनाए हैं। टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में सर्वाधिक विकेट किस खिलाड़ी ने लिए हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, उपयुक्त ए और बी, यानी अर्शदीप सिंह ने और फजल हक फारूकी ने। अफगानिस्तान के फजल हक फारूकी और भारत के अर्शदीप सिंह ने t20 world cup 2024 में 17 विकेट के साथ संयुक्त रूप से शीर्ष विकेट लेने वाले गेंदबाज रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी ने पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर तोड़ पुरस्कार राशि की घोषणा की थी? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, ग्यारह दशमलव दो पाँच। t20 world cup 2024 के लिए कुल ग्यारह दशमलव दो पाँच मिलियन डॉलर लगभग तिरानवे दशमलव पाँच एक करोड़ रुपए की प्राइज मनी तय की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की विजेता टीम भारत को कुल कितनी विजेता राशि मिली? सही आंसर है ऑप्शन ए, दो दशमलव चार पाँच मिलियन अमेरिकी डॉलर। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की उपविजेता टीम दक्षिण अफ्रीका को कुल कितनी राशि मिली? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, एक दशमलव दो आठ मिलियन अमेरिकी डॉलर। भारत ने अब तक कुल कितनी बार आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब अपने नाम किया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, दो बार। भारत आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के फाइनल में भारत ने साउथ अफ्रीका को सात रन से हराया और खिताब अपने नाम किया और आखिरी बार आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2007 में जीता था। टी ट्वेंटी विश्व कप के इतिहास में सर्वाधिक छक्के मारने का रिकॉर्ड किसके नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, क्रिस गेल के नाम और ये वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी हैं।
टी ट्वेंटी विश्व कप के इतिहास में सर्वाधिक छक्के लगाने वाले टॉप तीन खिलाड़ी पहले नंबर पर हैं क्रिस गेल, वेस्ट इंडीज के हैं, इन्होंने तिरसठ छक्के लगाए हैं। दूसरे स्थान पर हैं रोहित शर्मा, अपने देश भारत के, पचास छक्के लगाए हैं। और तीसरे स्थान पर हैं जोस बटलर, इंग्लैंड के, इन्होंने तैंतालीस छक्के लगाए हैं। टी ट्वेंटी विश्व कप के इतिहास में सर्वाधिक छक्के मारने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन हैं? सही आंसर है option B Rohit Sharma. ICC T twenty विश्व कप में फाइनल के बाद किन दो भारतीय खिलाड़ियों ने संन्यास की घोषणा की है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, यानी विराट कोहली और रोहित शर्मा ने। t20 world cup 2024 के लिए स्टॉप क्लॉक नियम लगाया गया है। इस नियम के तहत फील्डिंग टीम को ओवर समाप्त होने के कितने सेकंड के भीतर दूसरा ओवर शुरू करना होता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी 60 सेकंड के अंदर। स्टॉप क्लॉक नियम इसलिए लगाया गया ताकि दो ओवर्स के बीच ज़्यादा समय बर्बाद ना हो और मैच तक समय से मैच समाप्त हो जाए। नियम का उल्लंघन करने पर पाँच रनों की पेनल्टी होगी और स्टॉप क्लॉक नियम का पहला शिकार संयुक्त राज्य अमेरिका की टीम बनी है। t20 world cup 2024 में भारत के खिलाफ खेले गए मैच में यूएसए को पेनल्टी के तौर पर पाँच अतिरिक्त रन देने पड़ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी कप्तानी में भारत ने 2007 में पहली बार आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब जीता था? सही आंसर है इसका option A M S Dhoni. 2007 वाला आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप दक्षिण अफ्रीका में भारत और पाकिस्तान के बीच खेला गया था, जिसमें विजेता भारत की टीम रही थी। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप कितने वर्षों के अंतराल पर खेला जाता है? सही आंसर है ऑप्शन सी दो वर्षों के अंतराल पर। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद की अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 15 जून 1909 को। मुख्यालय इसका दुबई संयुक्त अरब अमीरात में है। अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्कले और सीईओ हैं जियोफ अलार्डिस। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।